लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें बाबा, यहाँ तूटा हुआ है माकरो, माकरो ए माई, यहाँ तूटा हुआ है जाजो तूटा प्रेस करें कर दिंदे कर दो कर रें झाल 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 मैं नहीं चाहता कि उसकी परचाईब इस घर पर पड़े मत भेजो उस राकी बंडल में बीडी में अमाचिस में तीली अरे यह कौन घूसे है अंग महल तरवाजा तोला प्था रभाई है वा धरवाजा मचबुथ नी ऐसंचान की चलीव लखटी का ए विज्बरसाद वह भाप पो खोल मैंग अनलपना27 hat जाला इतना इतना कमजर को गया कि रावन जी आफ यह आप की चिठी प्लामन जी आपकी चिठी तुम भी यार थूग में भजिय तलने चले आए हो मेरी हालत देखो मुझसे बख्षिश मांगना देखो मुझे तगदीनी ने बख्षा तो मैं तुम्हें बख्षिश कहां से दूँ मेरी गरीबी का तो यहाल है कि अगर मैं किसी फकीर की अर्थी को कंदा देता हूं तो वो उसका अपनी इंसर्ट समझता है और अर्थी में से कूट के भाग जाता है रोटी खाय हुए इतना जमाना गुजर गया है कि रोटी की शकल तक याद नहीं रही चावल कैसा होता है चाहे किस काम में आती है सब भूल गया हूं मेरा छोटा बेटा हफ्टों से भू का निडाल अंदर पड़ा हुआ है हमें तो लगता है भगवान में खाली पैदा कर दिया है तख्दी लिख नहीं भूल गया बड़ा दुख हुआ यह सुनकर अरे भाई दुख जब हमारी कहानी सुनता तो खुद दुख को दुख होता है तुम तो फिर भी इनसान हो मगर हम खुद्दार लोग है गम खाकर अपना पेट भरते हैं आसूस अपनी प्यास बु जल्दी दिखाओ मेरा बचा मर रहा है एक अठनी जी कहीं पर अठनी करते हो अरे अठनी अगर चंदे के डपे में डालो तो ओड़ते भार चली जाती है और ज्यादा निकालो ऑटी जैन में सुराः हो गया लगथा वह ठनी भी कहीं गिर गई गई तु लानत है मेरे जहां से कुछ आने वाल हो था हम आप सुराः खोजाता है मापक्रना बचाए चलता हूं आपनी घर से कुछ खाना लाके दे देते तो मेरी बीवी माई के गई हूँ है वह खाना तो वही पकाती है ना मैं तो होटल पर खा रहा हूँ तो होटल में लो चुखा है शायद आज वो मुझे भी खाना ना दे च्या मुसीबत है अचा सुनो जा कहा है एक बीडी तो दो कम स चलेगी माचे तबाब चौड़ा घर में बीवी नहीं जेब में बीडी नहीं माच इसका क्या करो कि जाओ एश करो भगवान भला करेगा जिसका कोई चांस नहीं बहुत पाड़ा नहीं मुझसर बक्षित मंगने आया था मैंने आज तक किसी को बक्षा दिया उसको बक्षित दूंगा अरे हां बेटा परसाथ इदर मेरे नाम पे चिठी किसके आ सकती है अरे इसमें तो राखी है राखी अरे हां मेरे एक प्यारी बेहन है दुनिया इदर की उतर हो जाए मंकर उसको बेजने का कुछ चक्कत चला ठीक है दो रुपए दूंगा क्या बात करते हो सेट महराजा गवलेर की बेन ने अपने भाई को जो राखी बेजी थी यह वही राखी है तुम छोटे आदमी उचे माल की कदर जानते ही नहीं चल चार रुपए ले ले चार रुपए तो इसके दर्शन को लगते है देख अब मैं पास से जादा नहीं दूंगा हाँ अच्छा ठीक है पास से परका सामान दे दे क्या दूंगा आज डबल रोटी दो बंडल बिडी दो पाकिट बिस्कूट चल जल्दी कर सेट हाँ देता हूँ अब तक हाथ भी ने लगाया और तुम पूरा हरत कर रहे हो नदर मत लगा यह जब से पैदा हूँ जिनने की पहली मरत इतना पेट भर के खाना खाया है खोज़ लेकर फजब ऑत हरु है क्ये दो यह एक रॉड़ फेलाद ए। तब मैंने उड़ा दिया तू मेरा नाम जरूर रोशन करेगा चलिजी बात पर आज मैं तेरे को पाकेट मारे के तरीके सिखाता हूं इसलिए मैंने तुमारे हात की घड़ी मार ली इसके कम से कम दस रुपर तो जरू मिल जाएंगे चलो मार देता हूं लंगडा तो है साला अरे अरे मेरी बैसा की लेकर ठेली ले गया अरे मेरी बैसा की लेकर पकलो कोई है अरे पकलो अल्टी जी वा शाबाश मेते जब विद्यार थी है मेरे दिन दहरे डाका डालते हैं अपाहिजों की बैसा की छीनके भाग जाते हैं बोल क्यों किया तुने बोल तुम आ मैं क्यों मार उसे इसने चोरी की है एक लंगले की बैसा की चुराई है तो चुराने दो ना को लंगला क्या तुम्हारे रिष्टे में लगता है वा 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 क्या बाप हो उसको चोरी पर सजा देने के बजाए उसकी तरफदारी कर रहे हो शायद इसलिए तुमने स्कूल से निकल वाय था ताके ये तुम्हा इतना चोर उचक का और ग्रह कर बन सके है आजी इसलिए निकाला है स्कूल से इस देश में पढ़ाई लिखाय करने वालों को मिलता क्या है सारी जिंदगी माबाप की दौलत और मेनत को बर्बाद करके लगके डिगरी हासिल करते हैं उसके बाद उसके बाद नुकरी के लिए ठोकरे खाते बिड़ते हैं आदी जिद वैसे भी आज के जमाने में कौन पढ़ाय लिखाय करके सादू संद बन जाता है सबी बेमान बनते हैं पढ़ाय लिखाय करके बेमानी के नहीने तरीके निकालते हैं मासे इक बात बता हूं आज कल के जमाने उसी बच्चे को पढ़ना चाही जिसके बाप के बाद दौलत का धेर लगावा हूँ ताकि पढ़ाई लिखाई पूरी करके अपने बाप की कुर्सी पर जाके बढ़ जाए और पढ़े ले खेट डिगरी वाले नौजवानों का अपना गुलाम बना कर उपर हकूमत करें इसलिए मैं अपने बेटे को अपनी यूनिवस्टी में पढ़ा रहा जिसकी आवास से तुम्हारा कलेज तरब उठेगा तुम फूट फूट कर रोगे लिकिन उस वाक्त अफसोस तुम्हारे आंसु पहुचने वाला कोई नहीं मिलेगा इस्पेक्टर साइब क्या मैं इसको आपके हवाले करने आया हूं मेरे हवाले क्यों यह तुम्हारा बेटा है नहीं नहीं मेरा बेटा नहीं यह विचारा तो एक बस्टॉपे खड़ा फूट फूट के रो रहा था लगता सके माबाप नहीं आना थे इसके मैं दो सोचा आपके पास लेओं आप इसे रख लीजिए मेरा परिवार खुद बहुत बड़ा है भाई तो एक काम करूब फिर इसको हवालात में रख लूँ ना इसने कोई जुर्म किया है न कोई गुना तो मैं क्या करूं मैं कहाने जाके रखूंगा इसको अरे तो ले जाओ किसी अनातास्रम में भलते करा दो यह अनाताश्रम सब नाम के होते असरम में यह मुसीबत अरश्रम होते फॉत और यह थे चलब संब मार सहते सहते बड़े होते और जब बार निकलते तो आदिम उज्रम बन चुके होते मेरे दर्दना कहानी सुनकर तुम्हारा कले जाने लोटेगा एक मर्तबा की बात है मैं अपनी कहानी सुनाना हूँ तो अपनी कहानी बीच में कुछ रहा है इस्पेक्टर साहब आप अपनी स्वर्दी को हटाकर अपने खुसर से दिल से सवाल कीजिए कि यह मासूम यह छोटा में पलकबार होंगे एक काम करो तुम खुद इस बच्चे की परवर्श करो मैं हाँ मैं तुम्हें पैसे दे दिया करूँगा बोलो मन्सूर है देश की भविश्य के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं लाई लो अभी सिर्फ इतने रख लो अगले महीने से हर महीने मुझसे त परवर्श में किसी तरह की कोई कमी नाने पाए मैं अपने जिन्दगी में कमी आने दूँगा मगर इसकी परवर्श में कोई कमी नहीं आने दूँगा मैं इसे नेक और शरीफ इंसान बनाऊंगा आज से यही मेरा कर्तव यह जाओ चलो बेटा भगवान तुम्हें सफल करे प्यारे बच्चो अपने अपने घर जाओ और माबाब से कहो कि एक नया लीडर पैदा हो गया है उसने अपनी एक नई पार्टी बनाई है और उसने अपनी पार्टी का एक जंदा बनाया है और वो जंदा यह जंदे में लटक रहा है और यह जंदा लहरा कर अपनी नई पा अब आपको पुल्ट करेंगे अरे यह जंडा कहा गया जंडा यह बपू अबे तु जंडा मार के लिए तो क्या करता बपू वो फांदेबाद नेता पबलीक को जुट बोल बोलकर अपनी बड़ाई मारा था अब यह जंडा मार दिया अपने दोने तरह यह पैजाम कितना सला हुआ है बहुत आती है अब यह तो सुंगता की हुए उनलों का पटा तेरा को मालूँ है कितना खतानाक लीडर हो इस शहर के एक आदमिया उसके बच्चे ने मिलकर जंटा का जीना मुश्किल कर दिया है दिन डाले चोरियां करते हैं आज उनकी इतनी हिम्मत हो गई है उन्होंने भरी सबा में डंडे का जंडा गायब कर दिया हाँ इंस्पेक्टर साथ उस दिन मैंने कितना का मेरी भी कहानी नहीं सुनी उसने आप उन्हें फॉरण किरफतार कर लीजिए वरना हम सब भूक रताल कर देंगे आप लोग जिस बाप बेटे की बात कर रहे हैं उन्होंने तो आपको सिर्फ एक ही बार लूटा होगा लेकिन मुझे तो पिछले च्छे महीनों से लगातार लूटते आ रहे हैं वो अदमी अपने बेटे को अनाथ बताकर उसकी परवरिश के लिए मुझसे पैसे लिए जा रहा है तुम सब लोग चलो आज मैं उन्हें नहीं छोड़ूँगा चल बापू चल आओ यही घर है अरे यहां तो कोई नहीं है कहां के बापू क्यों ना हम आपकी बेहन के पास चले जाए दिमाख खराब है क्या क्यों जबंदसी मौत के मुह में जाना चाहता है उदर डरके मारे मेरा बाप एने तरह दद्दू है ना वो भी नहीं जाता है क्यों मेरा जीजाजी है ना वो कस्टम आफिसर है बहुत खड़ूस आदमी है अरे इतने बड़े आप लोके डरते हो तुम चलते हैं हमें सिरा चल जाओ अरे तू कैसा चला जागा तो महीं आपके भीक बंगोंगा क्या आइडिया अच्छा है लगते भी खांदा नहीं भीका दी क्या बला मुसा माल के बात करने तुम चलता हम चलता हम चलता हम अरे बैगान मेरे को मेरे जीजाजी पर्ताप्सिंगे गुससे बचाना प्रत॑प सिंभु नॉफटाप सिंभु हूँ मैस कस्टम ओफीसर का नाम सुनते इतनी मेहनदका के में माल लाता हूँ जी बाने में और ठीक डिलेवरी के टाइम पर ही धार मार देता है यो ऑचों सार का सार hottest الي कभी अब देखना ये कुलू महाराज क्या करता है कल का दिन प्रताप जिनकी सिंदगी का आखरी दिन होगा डेडी डेडी चलो ना घर मेर को भूख लगी है रोजी बेटा तु घर चल मैं अभी आता हूँ शंकर तुझे घर ले जाए जी साब हाई डिसुजा क्या हाल है कैसा चलना है धंदा मैं तो ठीक हूँ यार लेकिन तुम इतने दिन किदर था काम में बिजी था यार तुम तो जानते हो आज कल गुलू का यहां बड़ा जोड चलना है डिसुजा अरे वो तो ठीक है मगर किर दो यहां बड़ा यहां यहां दो इस वगानते बड़ाँ कि अजया जाए जड़ास है फ्रूर्प पुम यहां जार शुम यहां इसुआ है हुआ है घर दो सह सोना धर है अआ हम पता है जर आ पता ही झाल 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 अरे तुम लोग इस तरह सर जुकाए क्यों खड़े हो जा रवी की पिताजी के कपड़े इस्ति करके लाओ उनको ड्यूटी पर जाना है और तु तुन्हे अब तक नाश्टा तयार नहीं किया मालकिन आप कब तक साहाब का नाश्टा तयार करवाएंगी साहाब के कपड़े इस्ति करवाएंगी साहाब जी इस तुनिया में अब नहीं रहें नहीं नहीं मत करें ऐसी बातें दॉक्टर साहब आप इन दोगों को समझाए ना यह लोग को फिर्वाएं नाश्टर और यारे आपर नियार करें उसरे को का विए वापेस नहीं तुम को ना वह वापस आएंगे ना लिए प्रक्सर ये बात क्या है इनके दिमाग को गहरा सदमा पहुचा है इसलिए दिमागी तवाजुन खो बैठी है ऐसी हालत में इनको घर में रखना ठीक नहीं ऐसे मरीज खुद की जान भी दे सकते हैं दूसरे का खून भी कर सकते हैं इसलिए मेरा मश्यूरा है कि यहां से 200 किलो मेटर दूर राइपूर में पागल खाना है वहाँ इन्हें दाखिल करा दीजी मुझे मेरी मां के पास ले चरो ममा इदेख भी टेड़ा इसे तरह ठीक हो जागी ने खुद उसको लेकर आजाओंगो अच्छा बटेड़ा कि अच्छों सब्सक्राइब कि अच्छों कि अच्छों मेरे खुद के खाने के वांदे हैं इसको कहां से खिलाऊंगा कि एक काम करतुद को छोड़ देता हूं कोई नहीं कि इंसान पाली लेगा इसको मैं मकान तो खरीद रहे हो बाया पर बाद में कोई लफड़ो तो नहीं होगा क्या है कि यह जो मकान है ना यह मेरी बहन का था वो बैट पागल हो गई है उसका इलाज कराना है मेरेबाज जितना बी पैसा था ना मैंने सब गाव में लगा दिया अब मेरे पास एक पाई भी नहीं मचीए इसलिए मजबूर काश में अपने बहन के इलाज के अपने आप को बेश सकता और अफसोस मेरे को कोई खरीदे का नहीं इसलिए को आप जो पैसा देनेंगे ना उसकी में एक एक पाई जो अपने बहरो बहा ड़ालूंगा एक महर्मानी करेंगे अब ये मकान में साब कुछ निकाल देना मगर मेरे जीरे जी की तद्वीर कभी मत निकालना मैं आपके आगे हाथ जोडता हूँ भगवान करे हर बहन को तेरे जैसो भाई मिले तु देवता है देवता ये ले पीसा ए बापु क्या भुकिये विकारियों की तरह 24 गंदे नोट तु यह अभी नहीं समझेगा बेटा ये बात तु उससा समझेगा जब तु बड़ा हो जाएगा एक बात बता अबे तु बड़ा क्यों नहीं होता है आए तेरी जिन्दकी के गाड़ी ब्रेक लगा हुआ है सब के बेटे बाप से उंचे होगा है मेरा बेटा अभी तक ठी देखते देखते 15 साल गुजर गए या बात करता है और हम इस नए घर में आगे क्या बापू ये दुनिया बड़ी गोल है उसके अंदर लंबा चोड़ा होल है हम दोनों का बहुत बड़ा रोल है बापू हो गया हो गया तो चल दुनिया की दौलत अपना इंतजार कर रही ह हुआ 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 है दुनिया हमारे पिछे हम आगे आगे सबकी निगावों को धुका देके भागे कौन है यहां जो मेरे सामने आए किस में है दम जो मुझसे तक्राए कि मैं हूँ बेटा ये है बाप ध्यान लगा कर सुनिए आप जोटी नहीं है बात ये बात बिल्कुल खरी वाप नमबरी तो बेटा दस नमबरी कि वाप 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 अईसर्ण एहाओ पॉशे मैंस पुशणाय वे क्या मास दो तो जाँ है drinking मस्ता नीरत है उसनोजवानी सांच है पूचो ना क्या वात है चौलत की पर सांच है तुअ अपना काम कर न भाबा ना न हैरानن कर जर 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 न कामतमा मकर न भाबा ना परशाद कर तो क्या मस्ता नेर, है झाल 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 है आ behavior झाल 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 झाल